अस्सलाम वालेकुम, hi guys, welcome back to my channel Innudehatibabu vlogs फिर से नए वीडियो के साथ। तो गाइस आज आपको मैं बताने वाला हूँ कि मोफा होने के बाद वीज़ा स्टाम्पिंग होता है। तो वीज़ा स्टाम्पिंग होता है तो आपको कैसे पता चलता है कि हमारा वीज़ा स्टाम्प हुआ है या नहीं हुआ है। कितने लोग क्या करते हैं कि वीज़ा स्टाम्पिंग हुआ भी नहीं और एजेंट को पैसा दे देते हैं। एजेंट क्या कहता है कि हाँ भाई तुम्हारा मोफा लग गया, जल्दी से पैसा दे दो, जल्दी से पैसा दे दो, हमारा तुम्हारा काम हो गया है। तो आप भी इन फ्रॉडिंग से बच सकते हैं, आप भी होशियार हो जाएं कि हमारा वीज़ा स्टाम्प हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हो तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें। तो गाइस वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर जाते हैं। मोबाइल स्क्रीन पर जाने के बाद आपको गूगल गूगल क्रोम ब्राउज़र खोलते हैं। गूगल क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद वहाँ पे आपको लिखना पड़ता है visa dot mofa dot G O V dot S है, ठीक है। ये लिखने के बाद आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद देखें आपको अरबी लिखा रहता है, अरबी का आता है, अरबिक को आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको ये ऐसा ऑप्शन आता है, तो ऊपर में कट का ऑप्शन दिया, उसको कट करते हैं, ठीक है। वहाँ पे कट करते हैं। कट करने के बाद आपको एप्लीकेशन नंबर लिखा है, तो एप्लीकेशन नंबर में क्या रहेगा, वीज़ा एप्लीकेशन नंबर, उसको डायल कर देना है। फिर नीचे से लिखा है एप्लीकेशन नंबर, तो उसमें मोफा नंबर डालना पड़ता है, तो मोफा नंबर मैं डालता हूँ, ठीक है। तो E seven six eight five two eight, यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ ना किसका वीज़ा नंबर है, क्योंकि यहाँ पे शेयर नहीं करेंगे। फिर थर्ड में लिखा है पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट नंबर भी मैं आपको डाल दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं धुंधला कर दे रहा हूँ कि किसी का वीज़ा से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए हमें, ठीक है। तो यहाँ पे पासपोर्ट नंबर भी मैं डाल दिया हूँ। पासपोर्ट नंबर डालने के बाद आपको देखो यहाँ पे कैप्चा फिलअप करना है। कैप्चा कैप्चा जो आता है, तो कैप्चा में देखो लिखा है nine four one two one two, तो यहाँ पे मैं फिलअप कर दे रहा हूँ। तो भाई किसी का भी वीज़ा से खिलवाड़ नहीं करें, अगर है तो मैं सिर्फ बताने के लिए, आपको जानकारी देने के लिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। तो यहाँ पे मैं कैप्चा भी फिलअप कर रहा हूँ और यहाँ पे देखो आपको पता चल जाएगा वीज़ा स्टाम्प हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पे सर्च करता हूँ, सर्च बार में जाता हूँ, सर्च करता हूँ, तो देखो ये वीज़ा इसका इशू हो गया है। देखो सबसे ऊपर में देख रहे होगे, ये जूम किया, वीज़ा है बिन इशूड नंबर। यहाँ पे देखो फर्स्ट में लिख रहा है वीज़ा इशू हो गया इस आदमी का, ठीक है। तो गाइस ये देखें वीज़ा इशू हो गया है, ये ऊपर में कट करता हूँ मैं, इसके बाद देखो ऐसा आता है, तो मतलब इस आदमी का वीज़ा इशू हो गया है। तो यही है गाइस, मैंने दिखा दिया आपको, फुल प्रोसेस दिखा दिया इस वीडियो में कि आप भी चूतिया नहीं बन सकते हैं, आप भी बेवकूफ़ नहीं बन सकते हैं। अपना वीज़ा स्टाम्प हुआ या नहीं हुआ है, आप खुद अपने मोबाइल पर क्रोम ब्राउज़र पर जाके खोल सकते हैं, जिस तरह से मैंने आपको फुल प्रोसेस बताया। तो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, कुछ कमेंट करें, सवाल है तो, और।
हमारे चैनल को Subscribe करें। ठीक है गाइस, हमें प्यार बनाए रखें। मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ, फिर से नए वीडियो में मिलते हैं। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।